तो गाइस Roman Reigns का नेक्स्ट अपोनेंट और नेक्स्ट मैच रिवील हो चुका है और सरप्राइजिंगली WWE इसको ना तो किसी बड़े शो में और ना ही SmackDown पे करवा रही है, बल्कि एक छोटे से लाइव इवेंट में जाकर Roman Reigns का मैच करवा रही है। और काफी टाइम बाद Brock Lesnar के बारे में भी कुछ अपडेट हाथ लगी है और, और भी काफी सारी अपडेट्स हैं इस वीडियो में। तो बस आपको इतना करना है कि इस वीडियो को पूरा देखना है और अगर चैनल पर पहली बार आए हो तो इस वीडियो को लाइक करके अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलिए फिर वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले गाइस शेमस के बारे में बात करते हैं। तो शेमस को हमने लास्ट बार जब एज के साथ उनका मैच हुआ था SmackDown पे तब देखा था, उसके बाद से WWE से गायब है। और उसके बाद कुछ अपडेट्स ऐसी आई थी कि शेमस जो है वो इंजर्ड है, उनको रेस्ट और ट्रीटमेंट दोनों की जरूरत है, इसीलिए शेमस जो है वो हमको टेलीविजन पे देखने को नहीं मिल रहे हैं। और गाइस अब कुछ ऐसी अपडेट्स निकल के आ रही है कि शेमस जो है वो खाली अपनी इंजरी की वजह से WWE से ऑफ नहीं चल रहे हैं, बल्कि WWE और शेमस के बीच कुछ इश्यूज चल रहे हैं जिसकी वजह से शेमस हमको WWE में नहीं देखने को मिल रहे हैं। अब वो इश्यूज क्या है ये तो एक्जैक्टली किसी को भी नहीं पता, पर कुछ ऐसा है जिससे शेमस जो है वो WWE से थोड़ा मतलब हटके चल रहे हैं अभी। वैसे मेरे अकॉर्डिंग तो जहां तक है उनकी बुकिंग से रिलेटेड कुछ होगा, क्योंकि WWE काफी खराब बुकिंग करने लगी है शेमस की। और इतना ही नहीं, शेमस का जो कॉन्ट्रैक्ट है WWE के साथ वो भी अब जनवरी में जाके एक्सपायर होने वाला है, मतलब कि दो से तीन मंथ ही रह गए हैं शेमस के कॉन्ट्रैक्ट में। और मुझे तो डर है भाई अगर शेमस और WWE के बीच चीजें ठीक नहीं हुई तो कहीं हमको शेमस जो है वो WWE से लीव लेते हुए ना दिख जाए। बाकी हम फैंस तो यही उम्मीद करेंगे कि शेमस और WWE के बीच चीजें जो है वो जल्दी से सॉर्ट आउट हो जाए और शेमस हमको जल्दी से रिटर्न करते हुए दिख जाए WWE में। बाकी अगर इस पर कुछ और अपडेट्स हाथ लगती है तो मैं आपको बता दूंगा। फिलहाल अगली स्टोरी की तरफ चलते हैं। और गाइस मैंने आपको अपनी एक वीडियो में बताया था कि WWE में ब्रॉन्सन ब्रीड के चांदी वाले दिन चल रहे हैं इस टाइम। पहले वो चैड गेबल के अगेंस्ट मैच जीते, फिर वो ओटिस के अगेंस्ट मैच जीते और WWE काफी स्ट्रॉन्ग दिखा रही है ब्रॉन्सन ब्रीड को। तो फाइनली गाइस इसके पीछे का रीजन निकल के सामने आ गया है। उसका रीजन यह है कि WWE जो है वो ब्रॉन्सन ब्रीड को इसलिए स्ट्रॉन्ग दिखा रही है क्योंकि उनको ब्रॉन स्ट्रोमन के साथ जाके उनका मैच करवाना है। और ब्रॉन स्ट्रोमन आपको पता ही है भाई कितने तगड़े बंदे हैं, तो इसीलिए WWE ब्रॉन्सन ब्रीड को तैयार कर रही है, उनको इतना स्ट्रॉन्ग दिखा रही है ताकि आगे जाके जब उनका ब्रॉन स्ट्रोमन के साथ मैच हो तो वो कहीं से वीक ना दिखे, क्योंकि ब्रॉन्सन ब्रीड को अभी इतना टाइम हुआ नहीं है WWE में, एक अंडररेटेड रेसलर ही है वो, स्टिल वो सीख ही रहे हैं WWE में। पर वही बात करें ब्रॉन स्ट्रोमन की तो उनको काफी टाइम हो चुका है, काफी बड़े बड़े वो मैच रेसल कर चुके हैं, यूनिवर्सल चैंपियन भी वो रह चुके हैं। बेशक उनके अभी WWE में दिन खराब चल रहे हैं, पर ब्रॉन स्ट्रोमन का एक बहुत बड़ा नाम है WWE में, तो इसीलिए WWE ब्रॉन्सन ब्रीड को इतना स्ट्रॉन्ग दिखा रही है ताकि वो ब्रॉन स्ट्रोमन के लेवल पे ला सकें ब्रॉन्सन ब्रीड को। और हो सकता है कि आने वाले वीक्स के कुछ मैचेस में भी हमको ब्रॉन्सन ब्रीड जो है वो डोमिनेट करते हुए दिखे। वैसे अगर WWE ब्रॉन्सन ब्रीड और ब्रॉन स्ट्रोमन का मैच प्लान कर रही है तो इसका मतलब यह है कि ब्रॉन स्ट्रोमन जल्दी ही रिटर्न करने वाले हैं। वैसे भी उनकी सर्जरी हो चुकी है, काफी रेस्ट वो ले चुके हैं, वर्कआउट भी वो कर रहे हैं, तो मतलब हेल्थ उनकी अच्छी खासी है और हो सकता है कि कुछ ही टाइम में हमको ब्रॉन स्ट्रोमन जो है वो WWE में वापस अपना रिटर्न करते हुए दिख जाए। बस मैं होप करूंगा कि WWE इस बार उनकी अच्छी बुकिंग करे। फिलहाल अगली स्टोरी की तरफ चलते हैं और ये होने वाले गाइस हमारे world heavyweight champion Seth Rollins के बारे में। तो WWE ने कुछ मेजर चेंजेस करे हैं सेथ रॉलिंस और नाकामोरा के मैच के लिए, लास्ट मैन स्टैंडिंग वाले मैच के लिए। जहां पे कुछ टाइम पहले तक ऐसी रिपोर्ट्स आ रही थी कि नाकामोरा जो है वो हो सकता है इस मैच में जीत जाए, सेथ रॉलिंस अपनी बैक का ट्रीटमेंट करवाएंगे, वो थोड़ा रेस्ट लेंगे और नाकामोरा हमको न्यू चैंपियन बनते हुए दिख सकते हैं। और भाई WWE ने अपने प्लान्स बिल्कुल चेंज कर दिया और अब उनका कोई प्लान नहीं है सेथ रॉलिंस को ये मैच हरवाने का। और अब इस मैच में चाहे कुछ भी हो जाए, नाकामोरा कुछ भी कर ले, सेथ रॉलिंस की बैक को तोड़ दे, वोड़ दे, कुछ भी कर दे, कुछ भी कर दे, पर इस मैच का जो विनर होने वाला है वो भाई hundred and ten percent Seth Rollins ही होने वाला है। और इस बात की काफी ज्यादा पॉसिबिलिटीज है कि इस मैच के बाद नाकामोरा और सेथ रॉलिंस की जो फ्यूड है वो फाइनली ओवर हो जाएगी। और हो सकता है WWE इसके बाद नाकामोरा की जो फ्यूड है वो रिकोशे के साथ कर दे। और हमने मंडे नाइट raw पे भी देखा था रिकोशे आए थे अपनी स्टिक्स लेके और उन्होंने बताया था कि उनका अभी नाकामोरा के साथ खत्म नहीं हुआ है। वो सेथ रॉलिंस के साथ जब उनका चैप्टर क्लोज हो जाएगा नाकामोरा का, तब वो नाकामोरा के साथ अपने फ्यूड कंटिन्यू करेंगे। तो WWE इसी चीज को दिमाग में रख के नाकामोरा और सेथ रॉलिंस की जो फ्यूड है उसको खत्म करने वाली है और रिकोशे और नाकामोरा की फ्यूड चलाने वाली है फास्ट लाइन के बाद। वैसे अगर ये मैच हो ही रहा है तो मैं इसमें आपको एक चीज और बता देता हूँ कि सेथ रॉलिंस शील्ड के आखिरी मेंबर हैं जो लास्ट मैन स्टैंडिंग मैच पहली बार रेसल करेंगे। इससे पहले डीन एम्ब्रोस और Roman Reigns ये काम कर चुके हैं, पर सेथ रॉलिंस ने अपनी लाइफ में कभी last man standing match wrestle नहीं किया था, जो कि वो अब पहली बार करने जा रहे हैं। तो ऑफिशियली ये सेथ रॉलिंस के करियर का first last man standing match होने वाला, जिसमें कि वो ऑब्वियसली जीतने ही वाले हैं। अब बेशक इस मैच के जो विनर है वो सेथ रॉलिंस होने वाले हैं, पर ये मैच इंटरेस्टिंग बहुत ज्यादा होने वाला है, तो मेक श्योर आप लोग ये मैच जरूर देखना। फिलहाल अगली स्टोरी की तरफ चलते हैं। और गाइस WWE के एंडेवर के साथ जो डील हुई थी उस डील के अकॉर्डिंग SmackDown और मंडे नाइट raw ही एंडेवर के अंडर आते हैं। मतलब एंडेवर जो है वो SmackDown और मंडे नाइट raw को ही कंट्रोल कर सकती है, एनएक्सटी को नहीं कर सकती है। एनएक्सटी जो है वो स्टिल WWE के कंट्रोल में है। तो इसको लेकर ये अपडेट है गाइस कि एंडेवर जो है वो एनएक्सटी को भी अपने अंडर में लेने का प्लान कर रही है, और अगर एनएक्सटी अंडर में आ जाती है एंडेवर के, तो एंडेवर जो है वो एनएक्सटी को भी एक मेन शो बना देगी मंडे नाइट raw और SmackDown की तरह। मतलब अब जैसा होता है ना कि मंडे नाइट raw और SmackDown ही मेन शोज है, एनएक्सटी को कोई ज्यादा पूछता नहीं है, लोग बाग ज्यादा देखते भी नहीं एनएक्सटी को। पर एनएक्सटी के एंडेवर के अंडर आने के बाद, और हो सकता है कि जो मेन सुपरस्टार हमको मंडे नाइट raw और SmackDown पे कम्पीट करते हुए दिखते हैं वो एनएक्सटी पे भी कम्पीट करें, क्योंकि देखो शो से कोई फर्क नहीं पड़ता, सारा खेल सुपरस्टार्स का है। सुपरस्टार्स जिस शो पे जाएंगे वो शो लोग जरूर देखेंगे, तो लोगों को मंडे नाइट raw या SmackDown या एनएक्सटी से कोई फर्क नहीं पड़ता, उनको बस सुपरस्टार्स मैटर करते हैं। और यही चीज इस टाइम एंडेवर जो है वो कंसीडर कर रही है कि अगर उनके अंडर एनएक्सटी आती है तो वो मेन सुपरस्टार्स को एनएक्सटी पे भी कम्पीट करवाएंगे, जो कि मेरे ख्याल से एक बढ़िया आइडिया है, क्योंकि एनएक्सटी एक बहुत ही पुराना शो है, फिर भी उसकी जो पॉपुलैरिटी है वो बहुत ही कम है। तो मेरे ख्याल से अगर एंडेवर ऐसा करती है, वो मेन सुपरस्टार्स को एनएक्सटी पे लाती है, तो एक अच्छी मूव होगी लोगों को एनएक्सटी की तरफ खींचने के लिए। बाकी आगे देखते हैं कि ये कब तक होता है, कब तक एंडेवर जो है वो एनएक्सटी को अपने अंडर लेती है। जब भी होगा इस पर अपडेट आई जाएगी, मैं आपको बता दूंगा। फिलहाल अगली अपडेट की तरफ चलते हैं गाइस। और भाई फाइनली काफी टाइम बाद Brock Lesnar के बारे में कुछ अपडेट आई है, या मैं यूं कहूं कि Brock Lesnar के रिटर्न के बारे में कुछ अपडेट आई है, क्योंकि summer slam में कोडी रोड से हारने के बाद Brock Lesnar जो है वो WWE से गायब है और कुछ अपडेट्स भी नहीं आ रही थी उनके बारे में कि क्या शेड्यूल होने वाला है Brock Lesnar का, या कब वो रिटर्न करने वाले हैं, किस शो में होने वाले हैं। हालांकि पहले ऐसी कुछ अपडेट्स आई थी कि Brock Lesnar जो है वो फास्ट लेन में होने वाले हैं, पर ये बिल्कुल फेक अपडेट थी। WWE के कोई प्लान नहीं थे Brock Lesnar को फास्ट लेन में लाने के। पर अब जो अपडेट निकल कर आ रही है उसको आप काफी हद तक कह सकते हो कि बिल्कुल कंफर्म अपडेट है। तो रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग WWE Brock Lesnar का रिटर्न क्राउन ज्वेल में प्लान कर रही है। और अगर आपने क्राउन ज्वेल के शोज देखे होंगे पहले तो आपको पता ही होगा क्राउन ज्वेल के शोज कितने बड़े होते हैं। सऊदी का शो है, वहां के लोग काफी ज्यादा पैसा खर्च करते हैं और बड़े सुपरस्टार्स मांगते हैं वो, और बड़े सुपरस्टार में भाई Brock Lesnar तो बहुत ही ऊपर आते हैं और सऊदी काफी अच्छा खासा पैसा ऑफर करती है WWE को, तो उनको बड़े सुपरस्टार्स लाने भी पड़ते हैं। तो इस बार जो क्राउन ज्वेल में सुपरस्टार होने वाला है, उसमें एक नाम गाइस Brock Lesnar का भी है। तो मतलब आप लोग ऐसा कह सकते हो कि क्राउन ज्वेल के आसपास ही हमको Brock Lesnar जो है वो बिल्कुल कंफर्म रिटर्न होते हुए दिख जाएंगे, क्योंकि एकदम से वो क्राउन ज्वेल में तो आएंगे नहीं। WWE उनको पहले एक या दो शो पे लाएगी, किसी के साथ उनकी फ्यूड करवाएगी, फिर उसके बाद हमको क्राउन ज्वेल में Brock Lesnar का मैच देखने को मिलेगा। और ना सिर्फ क्राउन ज्वेल में गाइस, बल्कि WWE के Brock Lesnar को लेकर WrestleMania 40 के अंदर भी काफी बड़े प्लान्स हैं। और अगर Brock Lesnar WrestleMania के अंदर आ रहा है तो पक्का वो मैच भी रेसल करेंगे। बट गाइस WWE जो है वो उनका अपोनेंट अभी भी सोच रही है, उनका अपोनेंट अभी फाइनल नहीं हुआ है WrestleMania के लिए, क्योंकि भाई Brock Lesnar कोई छोटे रेसलर तो है नहीं, वो काफी बड़े रेसलर है, तो उनके लिए अपोनेंट भी उन्हीं की टक्कर का चाहिए होगा। वैसे आप किसके अगेंस्ट देखना चाहोगे Brock Lesnar को WrestleMania 40 के अंदर, मुझे कमेंट करके बताना। और फिलहाल ये काफी अच्छी खबर है कि Brock Lesnar जो है वो क्राउन ज्वेल के आसपास WWE में वापस आने वाले हैं, तो मैं तो बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूँ Brock Lesnar के रिटर्न के लिए। बाकी आप कितने एक्साइटेड हो मुझे कमेंट में बताना। फिलहाल गाइस हम चलते हैं अपनी नेक्स्ट अपडेट की तरफ। और अब आप लोग ये बात बिल्कुल कंफर्म समझो कि एज जो है वो AEW company के अंदर जाने वाले हैं। रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग गाइस एज जो है वो बहुत ही ज्यादा क्लोज आ चुके हैं AEW के साथ कॉन्ट्रैक्ट साइन करने के लिए, और इसका सबसे बड़ा रीजन है क्रिश्चियन का AEW पे होना, या फिर आप ऐसा बोल सकते हो कि एज का इकलौता रीजन यही है कि क्रिश्चियन जो है वो AEW में है, और एज जो है वो अपने करियर के आखिरी फेज में क्रिश्चियन के साथ रहना चाहते हैं, क्योंकि क्रिश्चियन उनके भाई जैसे हैं। तो इसका मतलब आप लोग अब ये बात बिल्कुल कंफर्म समझो कि एज जो है वो AEW company में जाने वाले हैं। वैसे ऐसा नहीं है कि edge WWE के साथ काम नहीं करना चाहते थे आगे, पर WWE ने कुछ उनकी शर्तें मानने से मना कर दी, जिसकी वजह से अब हमको एज जो है वो AEW company में जाते हुए देखने को मिलने वाले हैं। तो जितने भी लोग ये होप लगा के बैठे थे कि एज जो है वो WWE में ही वापस आएंगे, तो भाई अब आप लोग ये होप छोड़ दो बिल्कुल, क्योंकि एज और AEW के बीच डील बिल्कुल ऑलमोस्ट लॉक हो चुकी है। बाकी बस अब देखना यह है कि एज जो है वो कब और किस मूवमेंट पे अपना AEW company में डेब्यू करते हैं। इसी के साथ गाइस हम चलते हैं अपनी लास्ट अपडेट पे। और गाइस Roman Reigns का नेक्स्ट मैच और नेक्स्ट अपोनेंट बिल्कुल ऑफिशियल हो चुका है। और गाइस ये मैच होने वाला तेरह अक्टूबर के SmackDown के अगले दिन चौदह अक्टूबर को एक लाइव इवेंट में सेमी ज़ेन के अगेंस्ट, मतलब Roman Reigns के जो नेक्स्ट अपोनेंट है वो सेमी ज़ेन होने वाला है फोर्टीन अक्टूबर को एक लाइव शो में। वैसे Roman Reigns तेरह अक्टूबर को SmackDown पे भी रिटर्न करने वाले हैं, तो हो सकता है वहीं पे हमको कुछ ऐसा देखने को मिल जाए सेमी ज़ेन और Roman Reigns के बीच, जिससे अगले दिन लोगों को जो है ये मैच देखने में मजा आ जाए। वैसे Roman Reigns और सेमी ज़ेन की फ्यूड काफी पुरानी है, हमने एलिमिनेशन चैम्बर में भी इनके बीच एक काफी कमाल का मैच देखा था, तो आप इसको उसी का रीमैच बोल सकते हो। बाकी इस मैच का रिजल्ट तो सबको पता ही है कि Roman Reigns अपनी चैंपियनशिप रिटेन कर ही लेंगे, पर जिस हिसाब से Roman Reigns का रेंज चल रहा है WWE में इस टाइम, उस हिसाब से तो ये काफी बड़ा मैच होने वाला लाइव इवेंट के लिए। और उससे पहले हमको Roman Reigns तेरह अक्टूबर को SmackDown पर देखने को मिलने वाले हैं, तो देखते हैं WWE हमको वहां Roman Reigns की तरफ से क्या कुछ स्पेशल दिखाती है। फिलहाल ये वीडियो करते हैं खत्म, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मैं मिलता हूँ आपसे न्यू वीडियो के अंदर, तब तक के लिए टेक केयर।